अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं Rashid Ahmed, आप देख रहे हैं health touch Rashid Ahmed YouTube channel. आपको मेरी चैनल पे हेल्थी और Tasty और नई नई रेसिपी रोज़ देखने को मिलेगी। आप अगर अच्छी अच्छी रेसिपी देखना चाहते हैं तो मुझसे जुड़े, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल को हिट कर लें और आल का ऑप्शन ज़रूर चुन लें। चलिए देखते हैं आज की रेसिपी।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मैं बीफ के हड्डी का जूस की रेसिपी आप लोग के साथ शेयर करूंगा। ये चार सौ ग्राम बीफ की हड्डी है। इसे अच्छे से धो कर के तीन चार पानी कुकर में डाल के अभी हम कुकर के अंदर करीब एक लीटर पानी डाल देंगे। अभी आधा चम्मच से कम इसके अंदर नमक डालेंगे। और ये आधा चम्मच ज़ीरा, एक तेज़पत्ता, आधा सौंफ, एक बड़ी इलायची, चार लाख लौंग के पीस, एक इंच दालचीनी, आधा चम्मच काली मिर्च, ये सब इसमें मिला देंगे। ये आधा प्याज को बारीक बारीक स्लाइस करके इसी में मिक्स कर देंगे। एक टमाटर को भी इसी में छोटे छोटे पीस करके डाल देंगे। टमाटर ज़्यादा खट्टा नहीं रहना और इसे वो हिसाब से डाल के इसका जायका बहुत अच्छा आता है soup के अंदर। एक चम्मच अदरक का पीस पेस्ट में डाल रहा हूँ। आप पास अदरक है तो बारीक बारीक करके कुचल कर डालें। और ये दो चम्मच भर के मैं लहसुन का पेस्ट डाल रहा हूँ। आपके पास लहसुन अच्छा हो तो उसको कतर के भी डाल सकते हैं। एक आठ से दस जवा डाल दें। एक चम्मच खड़ा धनिया सारा डाल दें। धनिया का खुशबू बहुत अच्छा आता है soup में। और इसे लीड लगा दें और ऊपर से इसका सीटी लगा कर इसको आधे घंटे के लिए सीटी आने के बाद छोड़ दें। आधे घंटे के बाद पंद्रह मिनट ऐसी छोड़ दें। पंद्रह मिनट बाद हवा रिलीज होने के बाद सीटी निकाल लें। और सीटी निकालने के बाद इसको लीड खोल के इसको चेक करें। और इसके अंदर से अब हम जो हड्डी था उससे हम सब एक प्लेट में सेपरेट कर लेंगे, संभाल कर निकाल के।
ये हड्डी ठंडा होने के बाद इसमें से हम सब गोश्त को सेपरेट करके निकाल लेंगे। अभी इसको हम soup को एक पतीली के अंदर छान लेंगे ताकि इसके अंदर से जो ऊपर का ये ज़ीरा उरा का वो है, टमाटर का, ये सब <laughs> निकाल निकाल देंगे। इसको soup में हम नहीं मिलाएंगे। छानने के बाद soup को हल्का सा गर्म कर लेंगे। तो soup जब गर्म हो जावे तो इसके अंदर हम हड्डी से जो गोश्त निकाले थे वो सब मिक्स कर देंगे। अच्छे से इसको मिक्स कर लें। और आपके पास अगर कोई सब्जियां हो तो वो भी डाल सकते हैं बारीक बारीक कतर के। मैं तो बेकार सब्जी का यूज़ करता हूँ, बहुत अच्छा रहता है। बकरा ईद भी आ रहा है तो बहुत हड्डी निकलेगा, soup बना कर पिए, ये हमारे बॉडी को गर्मी भी देता है और ताकत भी बहुत आती है, हमारे सिस्टम मजबूत होता है। आपको रेसिपी पसंद आई हो तो इसको लाइक करके शेयर दोस्तों के साथ ज़रूर करिए। अब इसको शेयर कर, सर्व करने के लिए एक कटोरे में निकाल लें थोड़ा सा गोश्त और soup, और हल्का सा ऊपर से चाहिए तो आप थोड़ा सा नींबू भी डाल लें, नहीं है तो ऐसे ही बहुत अच्छा जायका है, यूँ ही इस्तेमाल कर सकते हैं। जल्दी चलिए आगे हम दूसरी रेसिपी के साथ दूसरे वीडियो में आपसे मुलाकात करेंगे इंशाअल्लाह। अल्लाह ताला हमारी और आपकी हिफाजत फरमाए। और चलते चलते आपको याद दिला दे, आप मेरे वीडियो को चैनल को ज़रूर से ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। मैं इसी तरीके से हेल्थी और अच्छी अच्छी रेसिपी आप लोगों के लिए बनाता रहता हूँ।